नमस्कार, स्ट्रीट मेल में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कल साय पूर्व सीपीएस प्रहलाद सिंह गिल्लाखेड़ा के आवास पर पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि हरियाणा में अब सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है। उन्होंने कहा कि सीएमआई और नीति आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक बेरोजगार दर में हरियाणा पहले नंबर पर जा पहुंचा है। इसके लिए हरियाणा सरकार व मुख्यमंत्री जिम्मेदार हैं। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि 2004 से 2014 तक हरियाणा में 18 लाख करोड़ का निवेश हुआ। फतेहाबाद में एटॉमिक प्लांट व बरवाला में थर्मल प्लांट सहित अनेक प्रोजेक्ट लगे। 2014 से पहले हरियाणा देश को रोजगार देने वाला प्रदेश था, अब वही हरियाणा बेरोजगारी में नंबर 1 हो गया है। प्रदेश में कोई नया उद्योग नहीं आ रहा है और न कोई कॉलेज बन रहे हैं। जब उनसे कहा गया कि मुख्यमंत्री सीएमआई रिपोर्ट को फर्जी कह रहे हैं तो सांसद हुड्डा बोले, नीति आयोग तो केंद्र सरकार के अधीन है, क्या उनकी रिपोर्ट फर्जी है?
आप तो इसलिए चिंता कर रहे हैं क्योंकि आप चाहते हैं कि कांग्रेस मजबूत हो, लेकिन भाजपा को असली चिंता इसकी होनी चाहिए जो हम संगठन आने वाले दिनों में बनेगा पार्टी का।
कई कई बार खबरें छपती हैं कि अगर इस बार हुड्डा साहब को कमान नहीं दी गई तो कोई प्रदेश में क्षेत्रीय पार्टी का नया उदय हो सकता है।
कैप्टन अरविंदर सिंह की राह पे तो नहीं चलेंगे जी?
ये जो है, मैंने आपको क्या कहा कि कमान का क्या अर्थ है। आज हरियाणा में जो है विपक्ष के नेता कौन है? हुड्डा साहब है, उनके नेतृत्व में
नहीं, अध्यक्ष तो कुमारी शैलजा जी हैं जी।
हाँ, कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हमारी बहन कुमारी शैलजा जी हैं। हरियाणा विधानसभा में नेता विपक्ष चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी हैं, और सब मिलकर कांग्रेस पार्टी को मजबूत कर रहे हैं। यही है।
दीपेंद्र जी, लग नहीं रहा कि कांग्रेस हुड्डा ग्रुप में और शैलजा ग्रुप में बटी हुई है?
ये देखिए जो है, ये हमें आप लोग इतनी दिलचस्पी रहती है कांग्रेस पार्टी में, और आप घुमा घुमा के वही सवाल 5-7 बार जो है आपने पूछ लिया। हमें इससे हमें बहुत हमारा बहुत हौसला बढ़ता है, हमारा उत्साहवर्धन होता है कि आप लोग इतनी आज प्रदेश में भाजपा सरकार जो पूर्णतः फेल हो गई, खट्टर सरकार और जेजेपी की सरकार जिन्होंने प्रदेश को पटरी से उतार दिया, बेरोजगारी में नंबर 1, महंगाई में नंबर 1, भ्रष्टाचार में नंबर 1, घोटालों में नंबर 1, आज उसके आज आप हमें इतनी दिलचस्पी इसलिए रख रहे हैं कि आज आप जो है प्रदेश सकारात्मक विकल्प चाहता है, और निश्चित तौर से कांग्रेस पार्टी चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में वो सकारात्मक विकल्प देगी।
लेकिन आप उनका जगह लेने को तैयार नजर नहीं आ रहे।
हरियाणा सरकार ने प्रदेश के 15 राजस्व अधिकारियों का तबादला किया है। फतेहाबाद के डीआरओ प्रमोद चहल का तबादला झज्जर किया गया है। उनके स्थान पर गुरुग्राम के नगर आयुक्त हरिओम अत्री को फतेहाबाद डीआरओ लगाया गया है। फिलहाल अब तक के लिए इतना ही, फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।